जब से सुना हूं मदुवन्य हत्याकांड के बारे में और यूटूब पर वीडियो देखा हूं बहुत परिसान हूं मै यह सोचकर परिसान हूं कि कोई किसी व्यक्ति को कैसे कार सकता है वो भी इर्दोस व्यक्ति को जो क्यों बेचारे एक फौजी और उसके पूरी परिवार होली में अपने घर में थे होली मना रहे थे उसको पहले गोली मारा फिर उसको काटा ऐसे लोगों को तो भासी की सजा होने चाहिए और मैं बिहार सरकार से मांग करता हूँ कि जल्द से जल्द उन सभी हत्यारों को पकड़ा जाए और फासी की सजा दी जाए जब उन बच्चों के बारे में मैं सोचता हूँ तो आखों में आसू आ जाता है वो छोटे छोटे बच्चे बेटी बेटा जब रोता है मैंने कई वीडियो देखा कई बार देखा और ऐसा कोई दिन नहीं है जोकि मैंने नहीं देखा देखकर मैने बस यहीं सोच रहा हूँ कि उस बच्चों के सामने उसकी पिता को गोली मारा गया फिर काटा गया किस प्रकार से वो सहन किये उस बच्चे के सामने हमेशा अपने पिता का चेहरा मरते हुए वो चेहरा यादा था और वो कहते हैं मैंने देखा YouTube पर सारे वीडियो को क्या देख मेरे पापा को मेरे सामने मरने के बाद भी काटा गया है ऐसे हत्यारों को कड़ी से कड़ी सजा मिले और सीधे मौत की सजा मिले और उस प्रकार का मौत हो जिसे देख कर लोग ऐसा खिनवना हरकत करने से पहले एक सो बार सोचे मुझे बिहार सरकार से ही मांग है और मोधी सरकार से भी कि इसपे पहल करें जल्द से जल्द गुनाहगारों को कड़ी से कड़ी सजा दे ताकि और किसी का घर बरवात ना हो